जय हिंद friends, welcome to Centurion Defence Academy. आज हम लोग स्पेस फोर्सेस के बारे में सीखेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। रिसेंटली हुआ क्या है कि एक प्रपोजल गया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के पास, जिसमें जो हम लोग स्पेस फोर्स बनाने वाले हैं, india का जो स्पेस फोर्स होगा, जो उसको बनाने वाले हैं, उसका नाम बताया गया है Indian Air and Space Force. तो इस वीडियो में हम लोग डिटेल से समझेंगे कि ये स्पेस फोर्सेस का काम क्या होता है, इसके अलावा क्या क्या चैलेंजेस होते हैं स्पेस फोर्सेस के सामने, और क्यों इतना ज़रूरी बन गया है इन दिनों स्पेस फोर्सेस को बनाना। कुछ दिन पहले आपको पता होगा कि दो हज़ार बीस में यू एस ए ने अपना स्पेस फोर्स बनाया था। अब सवाल यह है कि स्पेस फोर्स इतना ज़रूरी क्यों है, क्यों लगातार देश स्पेस फोर्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो इतना खर्चीला प्रोसेस है उसके बावजूद भी भारत ने ये जिम्मा उठाया कि वो अपना खुद का स्पेस फोर्स बनाएगा। बहुत सारी चीज़ें हम लोगों को डिटेल में डिस्कस करनी है। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा ये सारी बातें। तो सबसे पहले एक बार हिस्ट्री देख लेते हैं, इतिहास क्या रहा है स्पेस फोर्सेस का। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि स्पेस फोर्सेस की कहानी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ही स्टार्ट हो गई थी। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी इवॉल्व हो रहा है ना, जैसे जैसे हम लोग डिजिटली आगे बढ़ रहे हैं ना, जैसे जैसे साइबर सिक्योरिटी हमारे लिए कंसर्न होता जा रहा है, जैसे जैसे मोबाइल नेविगेशन कम्युनिकेशन पे हम लोग सैटेलाइट पे डिपेंड होते जा रहे हैं, वैसे वैसे स्पेस फोर्सेस का रोल बढ़ता चला जा रहा है। और आज की डेट में स्पेस फोर्सेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन सवाल ये है कि क्या स्पेस फोर्सेस लीगल हैं, क्या ऑथराइज्ड हैं? नहीं, इंटरनेशनल रूल के हिसाब से स्पेस फोर्सेस ऑथराइज नहीं बनाया जा सकता है। खैर, आगे मैं बताऊंगा वीडियो में क्या क्या चीज़ें हम लोग जो है स्पेस फोर्सेस के बारे में सीखेंगे। नाउ सबसे पहली हिस्ट्री में आपको लेके जाता हूं, इतिहास के पन्नों को पलटते हैं और देखते हैं कि यू एस ए ने ये कॉन्सेप्ट कैसे स्टार्ट किया और कब बनाया। आपकी स्क्रीन के सामने है United Nation Space Force. United Nation Space जो फोर्स है ये बना था दो हज़ार बीस में। अब कहानी कैसे है, डोनाल्ड ट्रंप साहब थे। डोनाल्ड ट्रंप साहब को लगा कि हमको एक स्पेस फोर्स बनाना चाहिए और इस स्पेस फोर्स के लिए उन्होंने एक एक्ट पास करवाया। स्क्रीन के सामने जो आपको एक्ट दिखाई दे रहा है ये वही एक्ट है। इसका नाम है नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट दो हज़ार बीस। ये एक्ट पास हुआ। इस एक्ट में कुछ बातें हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। इस एक्ट को समझने के बाद आपको समझ में आएगा कि india का जो स्पेस फोर्स बनने जा रहा है उसमें क्या बातें होंगी या उनके सामने क्या क्या चैलेंजेज आएंगे, तो आप अपने इंटरव्यू वगैरह में आसानी से बता पाएंगे। नाउ ये जो दो हज़ार बीस का नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट था उसमें क्या क्या बातें थी। पहली बात तो ये है कि यूनाइटेड स्टेट अपने लिए एक स्पेस फोर्स बनाएगा। यूनाइटेड स्टेट अपने डोमिनेंस, अपने एरिया, अपने टेरिटरी को प्रोटेक्ट करने के लिए एक स्पेस फोर्स बनाएगा। दूसरी बात, ये स्पेस फोर्स छठवां ब्रांच होगा। जैसे नेवी होता है, कोस्ट गार्ड होता है, आर्मी होता है, एयरफोर्स होता है, इसी प्रकार ये छठवां ब्रांच होगा यू एस ए के आर्मी का।
ठीक है। इसके अलावा स्पेस फोर्स जो है मेनली किस डिपार्टमेंट के अंतर्गत काम करेगी? Space force mainly department of air force के अंतर्गत काम करेगी। एयरफोर्स जो हवा में अपना कार्यक्रम करते हैं, हवा में लड़ाई करते हैं, मार करते हैं, एयरफोर्स, जाहिर सी बात है। तो चूंकि हमको हवा के ऊपर लड़ाई करनी है, ठीक है, हवा के ऊपर अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, जहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लग रहा है, जाहिर सी बात है स्पेस में ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं होता है, तो वहां पे लड़ना बहुत डिफिकल्ट है। आपको एक एग्जाम्पल देता हूं कितना डिफिकल्ट हो सकता है स्पेस में लड़ाई करने का। एक सिंपल सा एग्जाम्पल आप सोचिए, मैंने आपको गगनयान वाले वीडियो में भी बताया था कि स्पेस में अगर आपको स्क्रू भी टाइट करनी है ना, कोई नट बोल्ट टाइट करनी है ना, तो आपको पता नहीं चलेगा कि नट बोल्ट घूम रहा है या स्क्रू घूम रहा है या आप घूम रहे हो, क्योंकि ग्रेविटी होती नहीं है वहां पे। जब ग्रेविटी होती नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कि नट बोल्ट टाइट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, या आप घूम रहे हैं नट बोल्ट टाइट हो रहा है कि नहीं, कुछ भी नहीं पता चलेगा आपको। तो ऐसे कंडीशन में आपको स्पेस फोर्स में अपने चीजों को प्रोटेक्ट करना, सही तरीके से फायरिंग करना, सही टारगेटेड सैटेलाइट को टारगेट करना जिसको आपको डिस्ट्रॉय करना है, या अपने एनिमी को स्पेस में रोकना जहां ग्रेविटेशन है ही नहीं, गुरुत्वाकर्षण है ही नहीं, वहां पे अपनी एनिमी से लड़ना बहुत बड़ी बात है, बहुत चैलेंजिंग काम है। तो फिजिकल एनवायरनमेंट बिल्कुल डिफरेंट होता है अर्थ से, इसके चलते स्पेस फोर्सेस बहुत ज्यादा ट्रेंड होते हैं। यू एस ए ट्रेन करने की कोशिश कर रहा है, आगे india भी ट्रेन करेगा, मैं आपको बताऊंगा हैदराबाद में एक सेंटर भी बनना है भारत का। खैर, तो डिपार्टमेंट ऑफ एयर फोर्सेस के अंतर्गत आएगा। Now functions क्या होगा? फंक्शंस ये होगा जैसा मैंने बताया, सिक्योर करेगा और एक्सटेंड करेगा अमेरिकन टेरिटरी और डोमिनेंस को। कहां पे? स्पेस में। हालांकि इंटरनेशनल रूल के हिसाब से मिलिट्राइजेशन ऑफ स्पेस नहीं हो सकता है, स्पेस का मिलिट्राइजेशन आप नहीं कर सकते हैं। आप समुद्र में लड़िए, आप जमीन पे लड़िए, आप हवा में मार कीजिए, लेकिन आप स्पेस में जाके लड़ाई नहीं कर सकते हैं कि कल चाइना को लगा कि india से लड़ाई लड़नी है और गया हमारे सैटेलाइट को दाग दिया। सैटेलाइट को खत्म करने का मतलब क्या हुआ? सैटेलाइट से आज क्या जुड़ा हुआ है? हमारा फोन जुड़ा हुआ है। आपका फोन सिस्टम बंद हो जाएगा, आप बात कर पाएंगे? सैटेलाइट खत्म हो जाएगा तो नहीं कर पाएंगे। आप टीवी देख पाएंगे? नहीं देख पाएंगे। आप जी पी एस नेविगेशन जो करते हैं ये सब सैटेलाइट से है। और का अगर कोई अपने स्पेस फोर्सेस के थ्रू हमारे सैटेलाइटों को खत्म कर दिया तो क्या करेंगे? जाहिर सी बात है आपका सब बंद हो जाएगा, सब कुछ ठप हो जाएगा, टीवी नहीं देख पाएंगे, मोबाइल नहीं चला पाएंगे, आप जितने भी डे टू डे का काम है, वेदर फॉरकास्टिंग, कम्युनिकेशन, कुछ भी, सब कुछ फ्लॉप हो जाएगा। इसलिए स्पेस जो फोर्सेस हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेस सिक्योरिटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और होता क्या है कि बहुत सारे एक्चुअली ऑर्बिट्स में बहुत सारे सैटेलाइट जो खराब हो गए होते हैं वो भी घूम रहे होते हैं, उनको भी साफ करने का काम, उनको भी प्रोटेक्ट करना है। जो नए हम लोग सैटेलाइट भेज रहे हैं वो भी खराब ना हो, लड़ जाए, पता लगे एक कोई डबरी पड़ा हुआ था, कोई मलबा पड़ा हुआ था, अचानक से कोई नया सैटेलाइट जा रहा था, लड़ गया।
खराब हो जाएगा, तो उससे भी बचाने का काम स्पेस फोर्स करेगी। बहुत सारे काम। खैर, फंक्शन में हम लोग दूसरा इंपॉर्टेंट, ट्रेन करेगा, ऑर्गेनाइज किया जाएगा और हथियारों से लैस किया जाएगा हमारे स्पेस फोर्सेस को इस एक्ट के अंतर्गत। ठीक है, अगली बात, क्या क्या चैलेंजेज होगा एक स्पेस फोर्स को अगर वो आसमान में अपना कार्यक्रम करते हैं तो। मैंने पहले ही बताया, फिजिकल एनवायरनमेंट बिल्कुल डिफरेंट होता है मेरे भाई, बिल्कुल अलग डिफरेंट होता है वहां का एनवायरनमेंट। ग्रेविटी होगी नहीं, मैंने स्क्रू का एग्जाम्पल दिया। ऐसे कंडीशन में आपको सही निशाना लगाना, सही ऑब्जेक्ट को टारगेट करना बहुत डिफिकल्ट चीज है। यहाँ पे अर्थ में तो ग्रेविटी काम कर रही है, सब कुछ आप फटाफट कर लो, आप चल पा रहे हो, वहां तो आप चल भी नहीं पाओगे, आप तो उड़ोगे वहां पे, और उड़ते हुए फायरिंग करना ये तो मतलब समथिंग की ऐसी चीज है जो हमने कभी नहीं किया, ना हमने देखा। खैर, तो ये चीजें हमारी स्पेस फोर्सेस करेगी। फिजिकल एनवायरनमेंट बहुत अलग है, जिसके चलते मिलिट्री ऑपरेशन कंडक्ट करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। Now energy requirement बहुत ज़्यादा की ज़रूरत होती है। जैसे अभी नीचे मान लो कि कोई टैंक जा रहा है और फ्यूल खत्म हो गया तो पेट्रोल पंप पे उन्होंने फ्यूल भरवा लिया, लेकिन स्पेस में कहाँ फ्यूल मिलेगा? स्पेस में फ्यूल मिलेगा? नहीं मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है। जब स्पेस में फ्यूल नहीं मिलेगा तो हमको फ्यूल भी लाद लेके जाना पड़ेगा। तो स्पेस में एक तो फ्यूल खर्च ज़्यादा होता है और दूसरी बात फ्यूल को लाद लेके जाना और वहाँ पहुँचाना और अपने मिलिट्री ऑपरेशन को कंडक्ट करना काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। तो फ्यूल रिक्वायरमेंट जो है बहुत ज़्यादा है, इसके चलते भी एक चैलेंज के तौर पे सामने आता है। पॉसिबिलिटी क्या होती है डोमिनेंस की। जैसे मान लो कि यूनाइटेड स्टेट हुआ, यूनाइटेड स्टेट ने कहा कि नहीं नहीं हम तो बहुत पावरफुल हैं, हम स्पेस में अपना स्पेस फोर्स बना के भेज दिए हैं, और अब क्या होगा कि स्पेस फोर्स में हमारा डोमिनेंस हो जाएगा, स्पेस में हमारा डोमिनेंस, तो चाइना, रसिया ये सब कमजोर अपने आप को फील करेंगे, तो एक होड़ लग जाएगी, होड़ लग जाएगी कि हमको भी अपने स्पेस फोर्स बनानी है। अभी हो ही रहा है यही चीज़, Russia, China, U S A already बहुत कदम आगे है india से। अब india नया अपना कोशिश कर रहा है, india क्या कर रहा है मैं आपको आगे दिखाता हूँ स्लाइड्स में। India and space force, India और स्पेस फोर्स की क्या कहानी है। सबसे पहली बात, जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के पास जो प्रपोजल आया है उसमें नाम क्या रखने की कोशिश की गई है, नाम ये बताया गया है Indian Air and Space Force. ये नाम रखा जाएगा हमारे स्पेस फोर्स का, Indian Air and Space Force. ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट बात, इसके लिए प्रपोजल मैंने पहले बताया कि डिफेंस मिनिस्ट्री के पास जा चुका है। डिफेंस मिनिस्ट्री अगर इसको अप्रूव करेगी तो जाहिर सी बात है कि ये बन के सामने आ जाएगा। नाउ अगली इंपॉर्टेंट चीज है कि डॉक्ट्रिन कैसे बनेगा या कौन बनाएगा डॉक्ट्रिन। ठीक है, स्पेस डॉक्ट्रिन बहुत इंपॉर्टेंट है। रूल रेगुलेशन भाई, कैसे कंडक्ट करोगे, क्या आपका व्यवहार होना चाहिए, कैसे टारगेट करोगे, पूरा जो किताब होता है ना, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से आप जुड़ते हैं तो उनका रूल बुक होता है, ऐसे आप स्पेस में जाओगे उनका रूल बुक होगा। तो डॉक्ट्रिन क्या होगा उसके लिए हम isro की मदद ले रहे हैं, isro हमको बहुत हेल्प करेगा इसमें। isro एंड डी आर डी ओ दो संस्था जो बहुत मदद करने वाली है। नाउ अगली बात कर लेते हैं स्पेस की। तो देखो, एक space war training command centre खोला जाएगा, space war training command centre, कहां पे? हैदराबाद में, जहां पे ट्रेन किया जाएगा। इसके अलावा एक सेपरेट कॉलेज भी बनाया जाएगा। सेपरेट कॉलेज कहां बनाया जाएगा? सेपरेट कॉलेज एक्चुअली अभी डिसाइड नहीं हुआ है वेन्यू, बट इसमें क्या होगा कि जितने भी स्पेस रूल्स हैं उसको लोगों को सिखाया समझाया जाएगा जो स्पेस में जाने वाले हैं लड़ाई करने के लिए, ठीक है, या प्रोटेक्ट करने। लड़ाई करना एक थोड़ा सा बहुत लेमैन टर्म हो जाएगा प्रोटेक्ट करना, ठीक है, ओके, प्रोटेक्ट करना ही आप टर्म इस्तेमाल करना। उसके अलावा military use of space is prohibited under the current international rule. Military use of space, space का मिलिट्राइजेशन नहीं होना चाहिए, ऐसा इंटरनेशनल रूल कहता है। बट सब लोग अपना फोर्स तैयार कर रहे हैं कि कल हो सकता है कानून बन जाए कि ठीक है जाओ, जरूरत पड़ जाए मानो किसी तरीके से। अभी इम्फाल में एक यू एफ ओ देखा गया, यू एफ ओ बताइए क्या होता है यू एफ ओ, अभी इम्फाल में देखा गया मणिपुर में। तो अब ऐसी चीजें अगर आएंगी तो जाहिर सी बात है आपको स्पेस फोर्स की तो जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अगली बात, इसके अलावा एयरफोर्स ने डिसाइड किया है कि वो प्रिपेयर करेंगे एक लार्ज फ्लीट, ठीक है, फॉर the satellites. और इस सैटेलाइट्स के लिए कितना, इकतीस सैटेलाइट्स भेजा गया है, इकतीस सैटेलाइट किसको दिया जाएगा? एयरफोर्स को दिया जाएगा। इकतीस सैटेलाइट एयरफोर्स को दिया जाएगा, किस लिए? ताकि वो नेविगेशन कर सकें, कम्युनिकेशन कर सकें, वेदर फॉरकास्ट कर सकें, रियल टाइम में थ्रेट असेस कर सकें। इन सब चीज़ों के लिए क्या करना है, हमने एक इंपॉर्टेंट इकतीस सैटेलाइट का बेड़ा एयरफोर्स को सौंपा है। नाउ आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जितना भी खर्चा होने वाला है उसका साठ परसेंट खर्चा हमारा एयरफोर्स उठाने वाला है, और इसमें हमको मदद कौन करेगा? डी आर डी ओ और isro, ठीक है। तो डिफेंस मिनिस्ट्री पर बहुत बोझ नहीं आएगा, लेकिन फिर भी साठ परसेंट एयरफोर्स उठाएगा, इसलिए एयर एंड स्पेस फोर्स बनाया गया है। नाउ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ज्वाइंट कमांड भी बनाया जाएगा, ज्वाइंट स्पेस कमांड भी बनाया जाएगा, जिसमें मिलिट्री के तीनों जो पार्ट हैं, air force, navy and army, इन तीनों के लोग इसमें शामिल होंगे और अपना इनपुट देंगे जो भी स्पेस फोर्स बनेगी। तो ये तीनों के लिए एक कॉमन चीज बनाई गई है। नाउ अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो ये है कि why space has become so important. Space इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों बनना है आजकल के? देखो भारत के लिहाज से मैं आपको बताता हूं, चाइना, रसिया, यू एस ए, ये तीन कंट्री ऑलरेडी स्पेस फोर्सेस में बहुत आगे हैं, और india ने तो अभी बनाया ही नहीं है। और कल मान लो कोई थ्रेट आ जाए, मान लो चाइना उठ के हमारे सैटेलाइट को दागने पहुंच जाए, तो हम अपने आप को प्रोटेक्ट कैसे करेंगे? स्पेस फोर्स से। इसीलिए गवर्नमेंट स्पेस फोर्स बनाने के लिए बहुत जोर दे रही है। नाउ अगली इंपॉर्टेंट चीज जो है, आपको मैंने पहले बताया कि बैंक ट्रांजैक्शन से लेके जी पी एस नेविगेशन, फोन चलाना, टी वी देखना, आ, सारा कुछ किससे जुड़ा हुआ है? स्पेस से जुड़ा हुआ है, सैटेलाइट से जुड़ा हुआ है। तो सैटेलाइट हमको प्रोटेक्ट करना है मेरे भाई। चाइना की एक स्टोरी बताता हूं आपको, दो हज़ार सात की बात है, चाइना ने अपने सैटेलाइट को दाग दिया स्पेस में, और उसके बाद देशों में होड़ मच गई। इसी के बाद दो हज़ार बीस में यू एस ए ने अपना ऑफिशियल लॉन्च कर दिया क्या? स्पेस फोर्स, और भारत ने भी अपना स्पेस फोर्स अभी लॉन्च किया है। तो ये ओवरऑल बात थी, क्या क्या चैलेंजेस हो सकते हैं, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है स्पेस फोर्स, और भारत क्यों स्पेस फोर्स कैसे बन रहा है, ये सब चीज़ें मैंने आपको बता दी। यहीं तक हम लोग इस वीडियो में रुकेंगे, और बहुत सारी चीज़ें हम लोग को डिस्कस करना है, स्पेस में कैसे चीज़ें काम करनी है करती हैं। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए कि अगर हम स्पेस में जाते हैं तो क्या क्या पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट होती है, उन सब पे मैं एक अलग वीडियो लेके आऊँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, have a nice day.
क्या आप भी एस्पायर करते हैं इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में ऑफिसर पद पर सिलेक्शन पाने के लिए?
अपनी मंजिल को आसान बनाएं Centurion Defence Academy के साथ वह हिस्सा बने हमारे माउंटेन ऑफ सिलेक्शंस का। Screening test, psychology test, personal interview, G T O, conference, C P S S का कंप्लीट गाइडेंस एवं इंडिविजुअल एंड पर्सनलाइज्ड फीडबैक ले india के most trusted and favourite S S B panel mentor से और इंश्योर करें अपने रिकमेंडेशन एंड सेल्फ कॉन्फिडेंस को अपनी अपकमिंग एस एस बी के लिए।